हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में बच्चों हम एनिमल्स के बारे में पढ़ेंगे। हम अपने आसपास जो भी जानवर देखते हैं बच्चों, अलग-अलग तरह के जानवर देखते हैं। जैसे कि कुछ बड़े होते हैं, कुछ छोटे होते हैं, कुछ बहुत छोटे होते हैं। तो जैसे बड़े जानवर कौन से होते हैं, जैसे कि जिराफ, जेब्रा है, लॉयन है, टाइगर है, जो कि हम ज़्यादातर चिड़ियाघरों में देखते हैं। और कुछ जानवर होते हैं जैसे कि छोटे जानवर होते हैं, रैबिट, डियर, वॉल्फ, ये जानवर छोटे होते हैं। तो जा, जो जानवर होते हैं बच्चों, उनके चार पैर होते हैं, ये आप सबने देखा होगा। जैसे भालू है, जेब्रा है, लॉयन है, टाइगर है और ये राइनोसोरस है। इसके अलावा बच्चों ज़्यादातर जैसे पक्षी होते हैं, बर्ड्स होती हैं, इंसेक्ट्स होते हैं, जो कीड़े मकोड़े होते हैं छोटे छोटे, वो सब छोटे से जानवर होते हैं जिनके दो लेग्स होती हैं। जैसे ये किंगफिशर है, पैरट है, वास्प है, ये छोटे इंसेक्ट्स हैं। तो बच्चों बर्ड्स के बारे में अब हम पढ़ेंगे कि आप दुनिया में बहुत तरह की बर्ड होती हैं, कुछ उड़ सकती हैं, कुछ नहीं उड़ सकती हैं। तो बर्ड्स में क्या होते हैं, उड़ने के लिए विंग्स होते हैं और फेदर्स होते हैं जो उनकी बॉडी को ढके रखते हैं। बर्ड्स के दो पैर होते हैं जो उनको चलने में हेल्प करते हैं। और डक्स, कुछ बर्ड होती हैं जैसे कि डक है, उसमें क्या होता है, डक और स्वैन है, वो तैर सकते हैं। इसके बाद इंसेक्ट्स होते हैं बच्चों, कुछ कीड़े मकोड़े ऐसे होते हैं जो बहुत ही छोटे होते हैं, जिनके छः लेग्स होती हैं और उनमें कुछ में विंग्स भी, पंख भी होते हैं उड़ने के लिए। जैसे ये जो इंसेक्ट्स होते हैं हमारे लिए बहुत हेल्पफुल भी हेल्पफुल भी होते हैं। कुछ कुछ इंसेक्ट जैसे सिल्क वॉर्म है, ये हमें सिल्क बनाने में हेल्प करता है, जिस सिल्क के कपड़ा बनाया जाता है। हनी भी होती है, ये मधुमक्खी के छत्ते से हमें शहद मिलता है। तो इस तरह से बहुत सारे इंसेक्ट्स ऐसे होते हैं जो हमारे यूज़ में आते हैं। हनी बी है, हाउस फ्लाई घर की मक्खी है, ये ग्रासोपर है, ये बटरफ्लाई है, तितली जिसे हम बोलते हैं। तो इस तरह से बच्चों जो मक्खी होती है उसका आ, वो सिर्फ कुछ दिनों के लिए ही उसकी लाइफ होती है। तो हमने क्या-क्या चीज़ें पढ़ी, हमें क्या-क्या चीज़ें याद रखनी चाहिए बच्चों। एनिमल्स बहुत तरह के होते हैं। जिराफ जो होता है दुनिया का सबसे लंबा एनिमल है, टॉलेस्ट एनिमल है। और व्हेल जो है पूरी अर्थ की, पृथ्वी की सबसे बड़ी एनिमल है, व्हेल फिश जो होती है। इसके अलावा एलिफेंट जो हाथी होता है वो हमारी लैंड का सबसे बिगेस्ट एनिमल है। और इंसेक्ट्स जो होते हैं वो बहुत छोटे होते हैं और उनकी छः लेग होती हैं। अब हम इससे जुड़ी हुई कुछ एक्सरसाइज करेंगे बच्चों, जैसे कि यहाँ पर हमें सही ऑप्शन पर टिक लगाना है। The bird that can not fly, जो बर्ड उड़ नहीं सकती वो कौन सी है इनमें से? पेंगुइन। इसके अलावा ऑस्ट्रिच, कीवी, ये भी कुछ बर्ड्स ऐसी होती हैं जो उड़ नहीं सकती हैं। इसके अलावा second question, tallest animal in the world, सबसे टॉल एनिमल कौन सा है? जिराफ। बिगेस्ट एनिमल लैंड पे कौन सा होता है? एलिफेंट। और एनिमल इंसेक्ट्स के कितनी लेग्स होती हैं? सिक्स लेग्स होती हैं। तो इस तरह से बच्चों हम इन सही ऑप्शन को चुनकर इन सेंटेंस को पूरा कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में भी हमें फिल इन the blanks पूरे करने हैं, जैसे we see different kinds of animal, we see different kinds of animal around us. Some animals are big and some are small. Some birds have two feet. तो इस तरह से बच्चों हम इन क्वेश्चंस के आंसर दे सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें ट्रू फॉल्स बताना है, जैसे बर्ड्स के दो विंग्स होते हैं, यस ट्रू। इंसेक्ट्स जो होते हैं बहुत छोटे होते हैं जिनमें छः लेग होती हैं। एलिफेंट बिगेस्ट एनिमल है लैंड का। तो इस तरह से हम उनको आंसर कर सकते हैं। अब यहाँ पर हमें मैच करना है, जैसे एलिफेंट जो है वो बिग एनिमल है, रैट जो है वो स्मॉल एनिमल है, पिजन बर्ड है, ग्रासहोपर इंसेक्ट है। तो इस तरह से हम इन क्वेश्चंस के आंसर कर सकते हैं। तो ये था बच्चों एनिमल्स के बारे में, जो कुछ जानवर हम अपने चारों तरफ देखते हैं। I hope आपको समझ में आया होगा कि किस तरह के जानवर होते हैं, किस किस तरह के जानवर होते हैं और किस तरह से उनकी चीज़ें होती हैं। जैसे बर्ड्स में विंग्स होते हैं, फेदर्स होते हैं, इसके अलावा एनिमल्स जो बड़े एनिमल होते हैं चार पैर होते हैं उनके, इंसेक्ट्स के सिक्स लेग्स होते हैं। तो ये सब जानकारी हमने आपको एनिमल्स के बारे में दी। I hope biggest animal कौन सा है लैंड पे? एलिफेंट। टॉलेस्ट एनिमल कौन सा है? जिराफ। तो I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you.